नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं AMIT BHOBHIA. दोस्तों, ये महिला अपने घर की ओर जा रही है और सामने एक बहुत बड़ी पौधों की दीवार है। यह है hedges की दीवार। hedges एक प्रकार के पौधे होते हैं जो दीवार बनाने के, किसी भी पार्क को डिवाइड करने के काम आते हैं और कोई भी प्रकार की शेप आप इन पौधों से तैयार कर सकते हैं, इन पौधों की कटिंग करके तैयार कर सकते हैं। तो hedges plant जो है, इनकी एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री भारत के अंदर डेवलप हो रही है और उसके पीछे का जो कारण है वो ये है कि आज के जमाने में बहुत बड़े मात्रा में कंस्ट्रक्शन हो रही है। पहले हम इन hedges का इस्तेमाल केवल पार्कों में करते थे, लेकिन आजकल किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट के आसपास जब हमें अंत में चार दीवारी करनी होती है, चाहे वो घर हो चाहे वो स्कूल हो, तो उस चार दीवारी की जगह इनका इस्तेमाल किया जाने लगा है। इससे एनवायरनमेंट भी बचता है, इससे कम खर्चा भी आता है, ये सुंदर भी लगता है और ये एक सामान्य दीवार से ज्यादा मजबूत होती हैं। ये hedges किसी भी व्यक्ति को अंदर नहीं घुसने देती। दीवार को आप फांद कर अंदर घुस सकते हैं घर के, लेकिन अच्छी खासी मोटी hedges आपने अगर तैयार कर ली एक बार, तो उसके बाद कोई भी व्यक्ति उन hedges को क्रॉस करके अंदर नहीं आ सकता, घर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकता। अब ये hedges कैसे लगानी होती है, hedges दीवार से ज्यादा मजबूत कैसे होती है, इसको समझते हैं। इनको चार तरीकों से क्लासिफाई करना होता है। सबसे पहले बाहरी जो कोई भी पार्क है या कोई भी दीवार की जगह जो लगाना है, वहां पर आपको जो है टोल protective hedges लगानी पड़ेंगी। ये बहुत ज्यादा सघन होती हैं, ये लगभग सात से आठ फीट ऊंची होती हैं और काफी ज्यादा इनके अंदर कांटे होते हैं। ये hedges कौन सी होती है, इनके मैं नाम यहां पे दे देता हूं। इसके बाद में अंदर वाली जो साइड है वहां पर आपको लगाना होता है ड्वार्फ protective hedges. ये वो hedges होती हैं जिनके अंदर कांटे होते हैं, कद इनका जो है दो ढाई फीट होता है, ताकि जो नीचे नीचे का एरिया है उसे अच्छे से ये कवर कर ले। जैसे इसमें कैक्टस वगैरह ऐसे plant भी आ जाते हैं और भी कई plant इसके अंदर हैं। इसके बाद और अंदर का एरिया आता है जहां पर लगती है टॉल ornamental hedges. ये काफी ऊंची भी हो जाती हैं, उसके साथ साथ ये खूबसूरत होती हैं, सजावटी hedges होती हैं जिनके अंदर कांटे नहीं होते। और इसके बाद में लगती हैं ड्वार्फ ornamental hedges.
इससे एक बहुत ही चौड़ी और बहुत ही सुरक्षित दीवार आपके पूरे के पूरे जो घर है उसके आसपास या फिर किसी भी स्कूल है या जो भी है उसके आसपास बन जाती है और उसके बाद में उसके बीच में आपका बन जाता है पार्क। ऐसे में आपको किसी भी प्रकार की कोई भी सीमेंटेड या कोई भी दीवार जो है वो घर के आसपास निकालनी नहीं पड़ती। अब लोग इससे भी ज़्यादा जब प्रोटेक्शन का सोचते हैं तब लोग क्या करते हैं, घर से बाहर जहां पर ये hedges लगाना शुरू किया उससे एक स्टेप बाहर जो पाम के पौधे होते हैं और जो अशोका के पौधे होते हैं वो लगा देते हैं और उसके बाद उन सब पौधों को एक से दूसरी जो वायर होती है उसके साथ जोड़ देते हैं, कंटीली वायर के साथ। तो ये फिर आपका जो घर है या फिर जो भी स्कूल है, जो भी प्रोटेक्शन वाला है, वो और ज़्यादा प्रोटेक्ट हो जाता है। तो आप लोग अब ये सोच के देखिए कि भारत के अंदर आप देखेंगे तो कंस्ट्रक्शन बढ़ रहा है, क्योंकि अब कंट्री के अंदर मोटे स्तर पर लोगों के पास पैसा आ रहा है और पैसा आने से वो अपने नए मकान और वो सब बना रहे हैं। ऐसे के अंदर अगर आप hedges का बिजनेस शुरू करते हैं और उनकी नर्सरी शुरू करते हैं और बेचना शुरू करते हैं और पूरा का पूरा घर या पार्क आप लोगों को तैयार करके देना शुरू करते हैं, तो ये बहुत अच्छी इंडस्ट्री हो सकती है और आप इसमें बहुत अच्छा पैसा भी कमा सकते हैं। तो और दोस्तों, आपकी जो इसके बारे में राय है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, जो protective hedges होती हैं उनमें कांटे होते हैं, इसलिए वो बाहर रहती हैं, और ornamental hedges जो हैं वो पार्क के भीतर भी लगाई जा सकती हैं, बाहर भी लगाई जा सकती हैं और पार्क को पार्टीशन डिवाइड करने के लिए भी लगाई जा सकती हैं। तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देखते रहिए ABC INDIA.